Lok Sabha चुनाव से पहले Congress के साथ कुछ भी अच्छा नहीं हो रहा है। Rahul Gandhi Congress के साथ लोगों को जोड़ने के लिए यात्रा निकाल रहे हैं। देश के लोग Congress के साथ तो जुड़ नहीं रहे, लेकिन Congress के नेता ही Rahul Gandhi के किए कराए पर पानी फेर रहे हैं। ऐसे में Rahul को Congress के भीतर भी एक यात्रा निकालने की जरूरत है। Punjab में Congress की मुसीबत पार्टी के ही नेता Navjot Singh Sidhu बढ़ा रहे हैं। ऐसा लग रहा है जैसे Sidhu ने सोच ही लिया है कि वो Congress की लुटिया डुबो कर ही मानेंगे। Congress के बीच के अंदरूनी कलह खत्म होने का नाम नहीं ले रही। पार्टी अभी बीते चुनावों में इसी अंदरूनी कलह की वजह से तीनों हिंदी हार्टलैंड राज्य गंवा चुकी है, लेकिन अभी Congress तो समझ ही नहीं आ रहा कि एक साथ मिलकर चुनाव लड़ें और पार्टी को मजबूत करें। Lok Sabha चुनाव 2024 से पहले Punjab की कलह ने Congress को परेशान कर दिया है। कैसे, बताते हैं आपको इस रिपोर्ट में। Punjab में Congress की अंदरूनी कलह खत्म होने का नाम नहीं ले रही है। एक तरफ Navjot Singh Sidhu के तेवर नरम नहीं पड़ रहे, तो दूसरी तरफ उनके और Congress की Punjab इकाई के प्रमुख Amrinder Singh Raja Warring के बीच तकरार भी जगजाहिर है। तो वहीं Sidhu गुट ने भी Congress को करारा जवाब दिया है। दरअसल Navjot Singh Sidhu Punjab में Congress को मजबूत करने के लिए व्यक्तिगत रैलियां कर रहे हैं और इसी को लेकर प्रदेश Congress अध्यक्ष राजा वड़िंग का बयान भी सामने आया था। उन्होंने कहा था कि गलती करेगा अगर कोई तो उसे पार्टी से बाहर निकाल दिया जाएगा। व्यक्तिगत रैलियां करने के लिए Navjot Singh Sidhu के खिलाफ अनुशासनात्मक कार्रवाई की मांग के बीच राजा वड़िंग ने किसी का नाम लिए बिना ये भी कहा था कि कोई भी पार्टी से ऊपर नहीं है। वड़िंग ने ये टिप्पणी पटियाला में पत्रकारों से बात करते हुए की, जहां पार्टी के Punjab मामलों के प्रभारी देवेंद्र यादव आगामी Lok Sabha चुनाव के लिए पटियाला संसदीय सीट के पार्टी कार्यकर्ताओं के साथ बैठक कर रहे थे। Sidhu की ओर से की जा रही रैलियों पर एक सवाल का जवाब देते हुए वड़िंग ने कहा है कि जो कोई गलती करेगा या जो गलती कर रहा है उसे पार्टी से बाहर कर दिया जाएगा। जो भी पार्टी में अनुशासनहीनता करेगा उसे न केवल नोटिस भेजा जाएगा बल्कि उसे बाहर का रास्ता भी दिखा दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि कोई भी पार्टी से ऊपर नहीं है, जो कोई भी कुछ कराना चाहता है वो Congress के चिन्ह के बिना और Congress के मंच के बिना कर सकता है। वहीं Sidhu की 21 जनवरी को मोगा में हुई रैली से नाराज प्रदेश प्रधान Amrinder Singh Raja Warring ने तीनों नेताओं महेशेंद्र सिंह, उनके बेटे धर्मपाल और पूर्व मंत्री दर्शन सिंह बराड़ को कारण जा-, बताओ नोटिस जारी कर दिया है, जिससे माहौल और ज्यादा गर्मा गया है। मोगा में जहां Sidhu की रैली की मेजबानी महेशेंद्र की ओर से की गई थी, वहीं अब नोटिस से नाराज दर्शन सिंह बराड़ ने अपने हलके बाघा पुराना में Sidhu की रैलियां कराने का ऐलान कर दिया है। मतलब दर्शन सिंह बराड़ ने राजा वड़िंग को कार्रवाई करने की खुली चुनौती दे दी है। बता दें आपको कि Punjab Congress में अंदरूनी कलह पिछले महीने तब सामने आई थी जब Sidhu ने पार्टी की प्रदेश इकाई से परामर्श किए बिना रैलियां आयोजित करना शुरू कर दिया था। Congress के कई नेताओं ने पार्टी नेतृत्व से Sidhu पर लगाम लगाने को कहा था, लेकिन फिर भी Sidhu गुट पीछे हटने के मूड में नहीं है। Bureau report, OMH News.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।